ट्विन फ्लेम जर्णी से मेरा जीवन हमेशा के लिए बदल गया हर फेस के माध्यम से उतार चड़ाब दोनों ही सुच्छोशन से मैंने सीखा ही सीखा है मैंने बहुत बड़ा सबक सीखा है और अपनी ट्विन फ्लेम के करेब पोचा हूँ आज मैं इस स्टोरी के जरिये DM के रूप में एक फ्रेंड की जर्णी शेयर करने जा रही हूँ जिसने अपनी जर्णी के बारे में हमें बताया स्टार्ट करने से पहले मैं यह बताना जाओंगी कि हर डियेफ की हर ट्विन फ्लेम की जर्णी सुच्चेशन एक जैसी नहीं होती सबकी जर्णी डिफरेंट होती है, सबकी सुच्चेशन अलग होती है इस जर्णी में दोनों ही ट्विन एक दूसरे को गलत समझते हैं एक रिष्टे से भाग रहा होता है तो दूसरा उसे चेस करता है डियेम क्यों भागता है क्योंकि वो कम्पिटीशन से डरता है वो कमिट्मेंट से भागता है और सच्चाई का सामना नहीं कर पाता DM के नजरिये से वहें अपनी twin soul को protect कर रहा होता है क्योंकि वहें इतनी ज़्यादा situation से लड़ रहा होता है कि उसे लगने लगता है कि अगर मैं अपनी twin soul को साथ लेकर लड़ूंगा तो उसका effect मेरी twin soul पर बुरा पड़ेगा उसे बहुत सी यातना सेहनी पड़ सकती है उसकी image खराब हो सकती है तो वह अपनी twin soul को कुछ भी नहीं बताते कि वह किन किन situation से fight कर रहे है बस उसे excite कर देते हैं और उसे कुछ नहीं बताते क्योंकि उनकी सोच होती है कि मैं उसे कुछ बताया तो वह stress में चली जाएगी और मैं यानी DM उसे दुखी नहीं देख सकते मुन नहीं देख सकते कि मेरी divine feminine किसी भी problem में फसे तो वह run करते हैं run करना ही वह एक better option समझते हैं उन्हें लगता है कि मैं नहीं run किया तो मेरी divine soul या मेरी twin soul problem में फस जाएगी और जिन situation से मैं घेरा हूँ वह भी शोट आउट करना जरूरी है तो वह अपनी twin soul से इतना प्रेम करते हैं कि अपने प्रेम का sacrifice कर देते हैं और उन्हें नहीं पता होता आगे feature क्या होगा अपनी twin flame से आगे continue कर पाऊंगा या नहीं बट अभी इस situation से fight करना उन्हें ज़्यादा important लगता है तो वह अपनी twin flame को protect कर रहे होते हैं ताकि वह damage ना हो और भागते हैं runner और chaser का game हर twin flame की journey में होता है situation अलग-अलग हो सकती है यह क्यों होता है actual में यहीं से वो यात्रा या journey स्टार्ट होती है जिस पर universe इन दोनों soul को लाना चाहते हैं यानि कि spiritual journey यह separation एक महतपूर रोल या important रोल अधा करता है separation में ही दोनों soul learning करती है वो सीखती है universe से और अपने karmic account से क्योंकि separation के दोरान डियेफ को डियेम बार बार यहीं बोलते हैं कि मैंने अपने प्यार का sacrifice कर दिया है मेरे उपर बहुत सारी responsibilities है और अगर हम ऐसे ही blind इस relation में आगे बढ़ते रहे तो मुझे तो मेरा तो नहीं बर तुमारा डर है कहीं तुम किसी problem में न फज जाओ बस यहीं बात को वो बार बार repeat करते जाते हैं बर डियेफ confused रहती है कि इन सब situations या खाली responsibility के चलते divine masculine हमारे प्यार का sacrifice कैसे कर सकते है डियेफ हर situation से लड़ना चाती है बर डियेम चुपी में आ जाते हैं साइलेंट हो जाते है लावा वो कोई बिबात डियेफ को Tv, नहीं करते डी है या फिर Tv पार्टी में तो नहीं जाना चाते कहीं वो मुझे cheat– sab as per planning तो नहीं कर रहे या उन्होंने पहले से ही कोई planning कर रछी दी और अब वो उस planning पे चल रहे है और मुझे बताया तक नहीं ऐसे बहुत से इश्यू क्रियेट होने लगते हैं इस जर्णी पे चलने के लिए spiritual रेडी नहीं होते हैं spiritual growth के लिए पहले उन्हें अपनी सारी situations का सामने करने की चौर्थ होती है तो DM अपनी प्यार का sacrifice कर भागते हैं उनकी नजरों में वो अपनी DF को protect कर रहे होते हैं दोनों ही twin flame के बीच काफी सारी misunderstanding क्रियेट हो जाती है जो बहुत ही deep होती है कई बार emotional issues traumas की या money hurts feelings होती है जो काफी painful होती है क्योंकि काफी सारी misunderstanding होती है सो DM को अपनी डर या fear को face करने की जोर्थ होती है खुद की personal growth के लिए वो भागते हैं सो वो run करते हैं तो कभी किसी भी मामले में या रिष्टे से भागने की desire एक DM की feeling होती है क्योंकि यह learning की भी journey होती है जो actual में एक बार आप अपने बारे में है जान लेते हैं तो आप इससे सीख सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं अधिकतर separation के face में DM को ही दोशी ठहराय जाता है कुछ मामलों में ऐसा हो सकता है बट हमेशा सच नहीं होता इसके opposite भी हो सकता है Divine Mask Line रन करते हैं तो आमतोर पर जब अपनी spiritual growth के लिए universe द्वारा उन्हें रन कराया जाता है सो separation के लिए कई बार न DM जिमेदार कई बार DM जिमेदार नहीं होते आप दोनों अपने separation और million के लिए खुदी जिमेदार होते हैं सो यही मतलब है कि आप दोनों इस समय separation के दोर से गुजर रहे हो तो आपको अपना spiritual growth करना है गलती सिर्फ एक twin की नहीं होती सो एक दूसरे पर blame करने से आपको कोई भला नहीं होगा अगर आप इस journey को समझ लेते हैं तो आप easily इस journey पर आगे बढ़ते हैं जो चैस करता है वे spiritual growth पर आगे बढ़ता है इस stage पर नहीं पता होता है कि हमारा twin बापस आएगा या नहीं EM strong mindset की होते हैं उनके पास अपनी problem से fight करने के लिए या solve करने की ability होती है वो solution देख सकते हैं उनका solution निकाल सकते हैं जो twin flame को safety और assurance और great quality परदान कर सकता है यदि आप अपने problems या situations को नहीं balance करते तो वो out of control हो सकती है problems के solution के अलावा और भी बहुत कुछ mind में चलता रहता है अपने twin के बारे में सोचना या separation के दरदनाग या painful journey को बरदाश ना कर पाना प्रेंपू situation से बाहर नहीं आपाना क्योंकि यह separation बहुत ही painful होता है कई बार हर चीज के solution की जोड़त नहीं होती actual में आप हर चीज का solution नहीं निकाल सकते masculine twin flame बहुत ही रहसे में होते हैं वो बड़ी ही आसानी से अपनी mind में अपनी ही दुनिया में खो सकते हैं वो अपनी feminine को दुनिया से छुपाना चाहते हैं उन्हें हाइट कर रखते हैं उनके mind में बहुत कुछ चल रहा होता है वो चीजों को गहराई से फील करते हैं भले ही इसे surface पर नहीं लाते जो उनकी एक strength भी होती है लगी यह important है कि इस flame में अपनी counterpart divine feminine के साथ वे open रहें उनसे कुछ hide ना करें और वो अगर ऐसा करते हैं तो वो कभी भी mysterious जैसे show नहीं होंगे सो divine feminine के साथ open और clear रहें तो twin flame के बीच strength और bond और भी strong होगी third party issue या फिर present society issue बहुत सारी difficulties खड़ी हो सकती है जो हमारे twin flame के साथ true love के रास्ते में रोड़े अटका सकते हैं example के तोरप अगर DM समाज में मुझूद किसी problem में फ़स जाते हैं जो जाती या tradition की वज़े से issue आ रहे होते हैं तो यह अफिसारे issue होते हैं तो यह separation loneliness और frustration को जर्म दे सकता है मैंने अपनी जर्णी में बहुत कुछ सीख कर अपना कदम आगे रखा है है so मैं बहुत खुश हूँ इसमें important क्या है कि अम मैं पहले से कहीं चादा अपनी twin flame के करीब आ गया हूँ twin flame journey बहुत लंबी होती है कभी-कभी यह hard और confusion create करने वाली भी होती है लेकिन यह सबसे अधिक फाइदेमंद और पूर्ण संबंदों में से एक है most rewarding and fulfilled relationship है जब आप अपने twin flame से truly unite होते हैं तो आपना केवल अपनी सच्चे स्वरूप को गले लगा रहे होते हैं खुद को fulfilled feel कर रहे होते हैं आपका प्रकाश या आपकी जो light है आपकी vibration दूसरों की help करने में शक्षम होती है क्योंकि आप अपने true life purpose को ढूनते हैं और जीवन में अपनी role और goal को समझते हैं यदि आपने इन में से किसी भी twin flame में ऐसे emotions को feel किया है तो आप अकेले नहीं हैं हम में से बहुत से लोग ऐसा feel करते हैं कि हम संपाक में कम हैं जैसे हम अब हमेशा अपनी twin soul को chess करते हैं एक्चुल में हम अपने भीतर की negativity से लड़ रहे होते हैं लेकिन यहां अच्छी बात यह है कि आप खुद को समझने लगते हैं तो दोस्तो यह था एक हमारे divine masculine का experience उमिद करते हैं कि आपको मारे द्वारा देगी जैनकारी पसंद आई होगी ऐसी रोचिक जैनकारी के लिए बने रहे हमारे चैनल soul journaling से में आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्ते